यहाँ से आपका जो पहला प्रश्न ये रहा। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और आज आप लोग पेपर से पहले पेपर देने के लिए तैयार हो जाइए। आज हम लोग का History का टेस्ट है, तो आप लोग टेस्ट ज़रूर लगाइए। इसमें आपको 25 प्रश्न दिए गए हैं। आप इसमें से यदि सारा सेट प्रैक्टिस किया होंगे तो इसमें से 25 में से 25 सही कर सकते हैं, अन्यथा इसमें आपका जो 20 प्रश्न है वो आप लोग कंफर्म सही कर दीजिएगा, मैं आशा करता हूँ। तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं और आज का वीडियो थोड़ा सा खास होने वाला है, तो आप लोग टेस्ट लगाइए। और चलिए यहाँ से हम लोग शुरू कर लेते हैं। यहाँ से आपका जो पहला प्रश्न ये रहा, कह रहा है कि निम्न में से हड़प्पा नगर में जूते हुए खेत के निशान मिले हैं। तो जूते हुए खेत का निशान कहाँ से मिला है? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, कालीबंगन, धोलावीरा, मोहनजोदड़ो, लोथल या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से सभी। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर होगा आपका कालीबंगन से मिला हुआ है। ठीक, राइट आंसर एक कर लीजिए। कालीबंगन कहाँ है? तो यह भी आपको राजस्थान में स्थित है। चलिए दूसरा प्रश्न देख लीजिए। यहाँ से आपका दूसरा जो प्रश्न है, कह रहा है कि त्रिरत्न या त्रि, यहाँ पर देखिए त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है बौद्ध धर्म, दूसरा है हिंदू धर्म, तीसरा है जैन धर्म और चौथा है ईसाई धर्म। पांचवा में देख लीजिए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर सभी। तो आपका राइट आंसर किससे होगा? आपका राइट आंसर होगा ये जो त्रिरत्न है आपको जैन धर्म से संबंधित है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखा जाए हम लोग का तीसरा नंबर प्रश्न है, कह रहे कि इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यह प्रश्न है कि चतुर्थ जो बौद्ध संगति है वो कश्मीर में किस शासक ने यहाँ पर आयोजित किया था। तो यह आयोजित जो किया गया था यह आपको कनिष्क के द्वारा आयोजित किया गया था। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक, थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए जो प्रथम बौद्ध संगति है यह कहाँ पर हुआ था? राजगृह में हुआ था। किसके शासनकाल में? तो अजात शत्रु के शासनकाल में। समय आपका उसका जो था चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व था और इसके जो अध्यक्ष थे वो महाकश्यप थे। ठीक, दूसरा बौद्ध संगति है जो है वैशाली में हुआ था। इसके जो शासनकाल था वो शासक जो था आपको कालाशोक थे और इसका जो समय था तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व था और इसके जो अध्यक्ष थे वो सर्वकामी थे। ठीक, चलिए तीसरा जो बौद्ध संगति हुआ था वो पाटलिपुत्र में हुआ था अशोक के शासनकाल में और ये दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व में और इसके जो अध्यक्ष थे वो वह मोगलीपुत्र तिस्स थे। ठीक, चौथा जो बौद्ध संगति हुआ था वो कुंडलवन में कनिष्क के शासनकाल में और ये जो है ईस्वी की प्रथम शताब्दी में हुआ था और इसके जो अध्यक्ष थे कौन थे? वसुमित्र थे। ठीक, चलिए अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं। चौथे नंबर प्रश्न क्या है? देखिए यहाँ से आपका प्रश्न है कि निम्न में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया? परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आपका पहला ऑप्शन है योग, दूसरा न्याय, तीसरा सांख्य और चौथा में हम लोग का है वैश्विक। यहाँ पर कौन सा वैशेषिक हो जाएगा, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा या वैशेषिक हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन जो है आपका डी करेक्ट है। और आप लोग कमेंट करिएगा कि इसमें आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं।
चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, पांचवा नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह नीति अपनाया? रक्त एवं लौह नीति किसके द्वारा अपनाया गया था? इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मुगल, मुहम्मद बिन तुगलक। कौन सा होगा राइट आंसर? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा जो रक्त एवं लौह नीति अपनाया गया था यह बलबन के द्वारा अपनाया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखा जाए, छठा नंबर जो प्रश्न है, मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध था स्थानीय स्वशासन के लिए। पहला ऑप्शन है चालुक्य, दूसरा चोल, तीसरा सोलंकी और चौथा में परमार। कौन सा राइट आंसर होगा? तो यह जो आपका प्रसिद्ध था आपको, हाँ बिल्कुल यहाँ पर आपका चोल जो था वो प्रसिद्ध था। राइट आंसर बी कर लीजिए। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का सातवां नंबर प्रश्न है कि पर्णिक यहाँ पर प्राचीन काल प्राचीनकारी है, ठीक है, प्राचीनकारी यहाँ पर पीटरा ड्यूरा जो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो पीटरा ड्यूरा जो संबंधित है, यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन दिया गया है, कौन सा राइट होगा? तो इसमें राइट आंसर होगा कि दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों की निशानी करना जो है आपको पीटरा ड्यूरा संबंधित है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग आठवां प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न कह रहा है कि किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए जो है कारखाने बनवाए? देखिए चित्रकारी के लिए कारखाने जो बनवाया गया था किसके द्वारा? हुमायूं, अकबर, जहांगीर या फिर शाहजहां? तो आपका राइट आंसर होगा यह अकबर के द्वारा बनाया गया था, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। यहाँ से आपका नौ नंबर प्रश्न है कि इनमें से किसने जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? यहाँ पर सक्रिय रूप से जो भाग लिया था, पहला हम लोग का है कि नाना साहेब जो कि कानपुर से, दूसरा है बेगम हजरत महल या लखनऊ से, और तीसरा है मौलवी अब्दुल्ला ये जो कि फैजाबाद से, और चौथा है कि बेगम बेगम जीनत महल जो कि दिल्ली से। तो हालांकि इसमें से आपका उपयुक्त में से एक से अधिक होगा, ये जो सभी ने भाग लिया था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए हम लोग का दस नंबर जो प्रश्न है, कह रहे कि किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक देसी कार दी गई है, एक देसी कार दी गई है जिसमें सब्र का ब्रेक थे, यहाँ पर जिसमें सब्र के ब्रेक थे किंतु इंजन ही नहीं था। यह किस आपको अधिनियम में कहा गया था? तो यह कहा गया था आपका, देखिए चार अधिनियम है, अठारह सौ अंठावन के, उन्नीस सौ नौ के, उन्नीस सौ उन्नीस के या उन्नीस सौ पैंतीस के। तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा? आपका राइट आंसर होना चाहिए 1935 के अधिनियम में जो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि एक हमें कार दी गई है जिसमें तो सब्र का ब्रेक है किंतु उसमें आपका इंजन ही नहीं है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का ग्यारह नंबर है कि दंडी यात्रा कितने दिन तक चली थी? दस दिन, बीस दिन, चौबीस दिन या फिर तीस दिन? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका जो है दंडी यात्रा जो है चौबीस दिनों तक चली हुई थी, ठीक। यह जो चला था आपको बारह मार्च उन्नीस सौ तीस से लेकर छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस तक यह जो है दंडी यात्रा चला था।
नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, बारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि प्रसिद्ध गीत जो है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता कौन है आप लोग देखिए यहाँ से, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसके जो है रचयिता कौन थे? यहाँ पर आप लोग राइट आंसर बताइए। और यहाँ से देखिए इसमें जो आपका राइट आंसर होगा, यहाँ पर सूर्य सेन है, चंद्रशेखर आज़ाद है, सरदार भगत सिंह है और राम प्रसाद बिस्मिल है। तो इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? देखिए यहाँ पर आपका उपयुक्त में से कोई नहीं होगा। जैसे कि ये जो सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये आपको बिस्मिल अजीमा अजीमाबादी के द्वारा कहा गया था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। तेरह नंबर प्रश्न कह रहा है कि बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो देखिए बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में जो आंदोलन शुरू हुआ था वह आपका चार ऑप्शन दिया गया है, असहयोग, सविनय अवज्ञा, स्वदेशी, पूर्ण स्वराज आंदोलन। कौन सा शुरू किया गया था या फिर नहीं किया गया था? तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा? यह जो शुरू किया गया था आपका स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था। कब किया गया था? तो यह 1905 में। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का चौदह नंबर प्रश्न है कि इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुए वकील कौन थे? यहाँ पर 1945-46 में जो दिल्ली में मुकदमा हुआ था उसके वकील पूछा गया है, तो उसके वकील कौन थे? आप लोग देखिए चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसमें आपका राइट आंसर है भुल्ला भाई देसाई जो थे वो वकील थे। ठीक, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं पंद्रह नंबर की मैडम कामा ने भारत के यहाँ पर तिरंगी तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया? तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को मैडम भिकामी मैडम कामा ने जो है कहाँ पर फहराया हुआ था? पेरिस, लंदन, यहाँ पर स्टुटगार्ट और फिर यहाँ पर जिनेवा। कहाँ में? तो राइट आंसर आपका जो है वो स्टुटगार्ट में फहराया हुआ था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए यहाँ से हम लोग का सोलह नंबर है कि निम्न में से कौन सी जोड़ी जो है सही है। पहला है कि विनोबा भावे, सही जोड़ी खोजना है कि विनोबा भावे जो है द्वितीय व्यक्तिगत सत्याग्रही सत्याग्रही, और दूसरा है कि सी आर दास जो देशबंधु, और फिर यहाँ पर हम लोग का विलियम वेडन वेडनबर्ग जो है 1907 के कांग्रेस सभापति, और श्यामा प्रसाद श्यामा जी कृष्ण वर्मा जो है पेरिस में इंडिया हाउस के संस्थापक। कौन सा होगा या फिर उपयुक्त में से सभी होगा? तो आपका राइट आंसर जो होगा सुमिलित देखा जाए तो आपका सी आर दास जो कि देशबंधु, यही आपका सही है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए हम लोग का सत्रह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किन दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? तो पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किस दिन किस तिथि को किया गया था? तो ये आपका जो है 26 जनवरी 1930 को जो है पूर्ण स्वराज के घोषित किया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न हम लोग का 18 नंबर है कि बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो द्विशासन जो प्रणाली है बंगाल में लागू किया गया था, आपका चार ऑप्शन है, Warren Hastings, William Bentinck, Robert Clive और यहाँ पर लॉर्ड कर्जन, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर सभी। तो आपके राइट आंसर कौन होनी चाहिए? ये जो देखिए यहाँ पर रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा जो है बंगाल में द्विशासन प्रणाली लागू किया गया था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखा जाए, 19 नंबर प्रश्न कह रहा है कि इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया? देखिए अठारह सौ तिरानवे में जो शिकागो में धर्म संसद हुआ था उसमें किसने भाग लिया था? दयाराम सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी या फिर राजा राम मोहन राय। तो राइट आंसर जो होगा आपका स्वामी विवेकानंद ने जो है अठारह सौ तिरानवे में जो शिकागो जो कि आपको ये अमेरिका में पड़ता है उन्होंने भाग लिया था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखा जाए हम लोग का 20 नंबर ये प्रश्न कह रहा है कि 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? तो स्वराज पार्टी का गठन 1920 में कौन किए थे? महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल, सी आर दास एवं मोतीलाल नेहरू और बी आर अंबेडकर। उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर अधिक। राइट आंसर क्या होगा? तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा 1923 में जो है आपका स्वराज पार्टी का गठन सी आर दास और मोतीलाल नेहरू इन दोनों के द्वारा किया गया था। ऑप्शन जो सी आपका है वो करेक्ट है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का 21 नंबर है कि प्रसिद्ध नाटक जो नील दर्पण जिसमें इंडिगो की खेती, यहाँ पर देखिए जिसमें इंडिगो की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया है, इसकी रचना किसकी है? ये जो रचना है ये किसकी है? तो यह रचना जो है आपका यहाँ पर देख लीजिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चतर सर शरतचंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, बरिंद्र बरिंद्र घोष और दीनबंधु यहाँ पर मित्र। तो आपका राइट आंसर होगा दीनबंधु मित्र के रचना है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का है 22 नंबर कह रहा है कि 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? देखिए वांडीवास का जो युद्ध है सत्रह सौ साठ में, तो अंग्रेजों द्वारा किसके विरुद्ध लड़ा गया था? फ्रांसीसी के, स्पेन के, मैसूर के या फिर कर्नाटक के? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्होंने फ्रांसीसी के जो है विरुद्ध लड़ा हुआ था, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का कह रहा है कि निम्नलिखित में से, सॉरी निम्न में से जो किस अधिनियम में भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया गया? तो पृथक निर्वाचन मंडल का जो आरंभ किया गया था आपको भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में। आपका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग का यहाँ से 24 नंबर प्रश्न कह रहा है कि 1831 में बुड्ढो भारत के नेतृत्व में कोल विद्रोह के किस से क्षेत्र में, यहाँ पर देखिए कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? पहला है कच्छ क्षेत्र, दूसरा सिंहभूमि और पश्चिमी घाट या फिर सीता सतरा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका जो है बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह। कोल विद्रोह आपको अठारह सौ इकतीस में हुआ था, ये आपको याद रखना है, और ये आपको सिंहभूमि क्षेत्र में हुआ था, ठीक। ऑप्शन बी आपका करेक्ट है।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग का ये अंतिम जो प्रश्न है आपका 25 नंबर है, कह रहा है कि निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी, ठीक। चार ऑप्शन यहाँ पर श्यामल दास कॉलेज भावनगर, दूसरा है धर्मेंद्र जी सिंह कॉलेज जो है राजकोट, और तीसरा है गुजरात कॉलेज अहमदाबाद, और यहाँ से बहाउद्दीन जो कॉलेज जूनागढ़। और उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से अधिक कौन सा होगा? तो देखिए जो गांधी जी के द्वारा पढ़ाई किया गया था वह आपको श्यामल दास कॉलेज जो कि भावनगर में है, उन्हीं में उन्हों इसी जो है कॉलेज में उन्होंने मैट्रिक की पढ़ाई की थी, ठीक। आप लोग राइट आंसर एक कर लीजिएगा और आप लोग जो है कमेंट करिए कि इसमें आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं। और ये जो हम लोग का History का टेस्ट था तो आप लोग अगला जो बोलिएगा उसका टेस्ट हो जाएगा। अगला हम लोग का शायद ज्योग्राफी का कर लेंगे, तो आप लोग कहीं बोलिएगा और इसमें आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, ठीक। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स, ऑल द बेस्ट.